दोस्तो एक बार राक्षस के बच्चे का बर्थडे होता है, तभी सभी बच्चे राक्षस के बच्चे के लिए बहुत सारे गिफ्ट लेके आते हैं, तभी राक्षस का बच्चा सबसे पहले उपर वाला गिफ्ट खोलता है, जिसके अंदर दो चश्मे होते हैं, फिर जोकर होता है तभी वो जोकर राक्षस के बच्चे के मुह पर केक मार देता है तभी राक्षस बच्चों को पकड़ने के लिए उनके बिछे जाता है तभी वो बच्चे एक दूसरे के उपर चड़ जाते हैं और वो राक्षस के जितने लंबे हो जाते हैं तभी ग्रैनी की ब प्राक्षस की बच्ची से लड़ने लगती है और वो सारे बच्चे वहां से भाग जाते हैं